नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि 18 महीने के डीए एरियर को लेकर आ गई है नई अपडेट। क्या 31 मार्च तक सैलरी में आएंगे 2 लाख रुपए? तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार से केंद्र सरकार के कर्मचारी को 2 लाख रुपए के साथ 18 महीने का महंगाई भत्ता देने की उम्मीद है। सरकारी कर्मचारी उम्मीद कर रहे हैं कि मार्च के वेतन में उनके पास 18 महीने का बकाया डीए आ जाए। कर्मचारी लगातार जनवरी 2020 से जून 2021 तक रोके गए डीए की मांग कर रहे हैं। महंगाई भत्ते को 3% से बढ़ाकर 34% करने की उम्मीद है, जिसे 1 जनवरी 2022 से प्रभावी माना जाएगा। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कर्मचारियों को मार्च के महीने में पूरा वेतन दिया जाएगा, जिसमें डीए बकाया भी शामिल होगा और यह डीए एरियर जनवरी और फरवरी के वेतन का होगा। दोस्तों, सरकारी कर्मचारियों को उम्मीद थी कि डीए एरियर देने को लेकर सरकार विचार करेगी और उसका हल जल्द निकालेगी। नेशनल काउंसिल ऑफ जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा के मुताबिक काउंसिल ने सरकार से डिमांड रखी है, लेकिन अभी तक कोई हल नहीं निकल पाया है। सूत्रों के मुताबिक कैबिनेट सेक्रेटरी से बात की गई है, लेकिन इस पर बजट के बाद ही कोई हल नहीं निकल पाया। लेबर यूनियन की मांग है कि महंगाई भत्ता एरियर का वन टाइम सेटलमेंट किया जाए। मिश्रा के मुताबिक कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग और वित्त मंत्रालय व्यय विभाग के अधिकारियों के साथ जेसीएम की ज्वाइंट मीटिंग जल्द ही होनी है। ऐसी उम्मीद है कि इस मीटिंग में 18 महीने के डीए एरियर पर चर्चा होगी और चुनाव के कारण सरकार की तरफ से 18 महीने के एरियर पर आश्वासन जरूर मिल सकता है। दोस्तों, लेवल 1 के कर्मचारियों का डीए एरियर ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हजार रुपये के बीच में होगा। वहीं लेवल 13 के कर्मचारियों को एक लाख चौवालीस हजार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हजार दो सौ रुपये के बीच में डीए एरियर के तौर पर महंगाई भत्ते की वर्तमान दर को मूल वेतन से गुणा करके डीए का कैलकुलेशन किया जाएगा। दोस्तों, सरकारी कर्मचारी और सार्वजनिक क्षेत्र के कर्मचारी और पेंशन भोगियों को डीए दिया जाता है और यह कर्मचारी को उनके रहने सहने के खर्च में मदद करता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।